आज मैं शेयर कर रही हूँ चावल की आटा से बना हुआ बहुत बढ़िया सा एक सिंपल और यूनिक नाश्ता का रेसिपी। कई तरीके का नाश्ता हम लोग बनाते हैं, लेकिन आज मैं शेयर करूँगी बहुत बढ़िया सा एक यूनिक रेसिपी। ये खाने में जितना ही टेस्टी होगा, देखने में उतना ही बढ़िया सा लगेगा। बच्चे बड़े सब पसंद करेंगे, बच्चे को टिफिन में भी दे सकते हैं और बहुत ही हेल्दी बनेगा, क्योंकि इसमें ज़्यादा ऑयल मसाला कुछ भी यूज नहीं करूँगी। ये जो रेसिपी है देखने में जितना ही सुंदर है, खाने में उतना ही टेस्टी भी होगा और हेल्दी भी होगा। चलो फिर ये बढ़िया सा रेसिपी शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में नए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। ये रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले अंदर का जो स्टफिंग है वो बना लेते हैं। तो स्टफिंग बनाने के लिए देखिए एक कढ़ाई में डाल देती हूँ ऑयल। तो ज़्यादा ऑयल नहीं यूज़ करेंगे। देखिए एक चम्मच मैंने ऑयल डाल दिया। डाल देंगे थोड़ी सी मस्टर्ड यानी सरसों की दाने, डाल देंगे थोड़ी सी जीरा। थोड़ा सा जीरा डालने के बाद डाल देते हैं थोड़ी सी करी पत्ता। अब डालेंगे ये मिर्ची का पेस्ट। आप चाहे तो बारीक कटा हुआ मिर्ची भी डाल सकते हैं। तो अच्छी तरह से मिर्ची, करी पत्ता और ये सरसों और जीरा को मैंने भून लेते उसके बाद डालूंगी एक मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को थोड़ी देर तक सॉफ्ट होने के बाद ही मैंने दूसरा मसाला डालूंगी। तो देखिए अच्छी तरह से प्याज सॉफ्ट हो गया। अब डालेंगे थोड़ा सा सूखा मसाला। सूखा मसाला में सबसे पहले मैंने डाल देती हूँ थोड़ी सी हल्दी पाउडर, डालेंगे थोड़ी सी धनिया जीरा पाउडर। धनिया जीरा पाउडर और हल्दी को थोड़ा सा मिला लेते। उसके बाद मैंने डाल दूंगी यहाँ पे थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं, आधा चम्मच जैसा जिंजर पाउडर। आप चाहे तो ग्रेटेड जिंजर भी डाल सकते हैं, ऐसा फिर चाट मसाला, आमचूर पाउडर, मैगी मसाला, कुछ भी आपका मनपसंद मसाला डाल सकते हैं, ताकि ये जो मसाला बनेगा, मतलब ये जो आलू का स्टफिंग बनेगा, चटपटा बनेगा। अच्छी तरह से मसाला भुन गया। अब मैंने डाल देती हूँ यहाँ पे दो मीडियम साइज़ का आलू को मैंने बॉयल करके इसी तरीके से मैश करके रखी थी। तो अच्छी तरह से आलू डाल के बाद मिला लेती हूँ। ये रेसिपी बनाने के लिए आलू की स्टफिंग की जगह आप दूसरा कोई स्टफिंग डाल सकते हैं, जैसे पनीर का स्टफिंग भी डाल सकते हैं, ऐसा फिर नॉर्मली प्याज का स्टफिंग भी डाल सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद डाल देती हूँ स्वाद अनुसार नमक। ये जो आलू का स्टफिंग है ना, ये खाने में बहुत ही टेस्टी बनता है। बहुत सारा रेसिपी इस आलू के स्टफिंग से बना सकते हैं। तो देखिए लास्ट में थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और थोड़ा सा नींबू का रस डाल देती हूँ। अच्छी तरह से पूरा इंग्रेडिएंट्स को मिला देंगे और थोड़ा सा इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। ये जो आलू का स्टफिंग थोड़ा सा ठंडा होने के बाद अगर इसमें से बॉल्स बनाएंगे तो अच्छी तरह से बन जाएगा। तो इसीलिए इसको थोड़ा देर तक ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तब तक ये जो डो है, डो बना लेते हैं। एक बाउल में डाल देंगे एक कप चावल का आटा। ये जो चावल का आटा है, घर का पिसा हुआ चावल का आटा है। चावल का आटा के साथ डाल देंगे थोड़ी सी नमक और डालेंगे यहाँ पे गर्म पानी। गर्म पानी में इसको अच्छी तरह से नीड करना है। अगर ठंडा पानी में डालेंगे तो उतना बढ़िया सा नहीं आएगा। थोड़ा सा गुनगुना गर्म पानी इसमें डाल के अच्छी तरह से एक डो बनाना है। जैसे हम लोग रोटी वगैरह बनाते हैं उसी तरीके का डो बनाना है। ज़्यादा टाइट नहीं तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के बहुत बढ़िया सा एक सॉफ्ट डो बना लेते हैं।
लेकिन पानी के क्वांटिटी एक बार में ज़्यादा मत डालिए, क्योंकि अब अगर बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा तो इसमें अच्छी तरह से शेप नहीं आएगा। और हाथों की हेल्प से इसको अच्छी तरह से मिला लेते हैं और दिखाते हुए मैंने किस तरीके का डो बनाना है। तो देखिए जितना क्वांटिटी पानी ज़रूरत होगा उसी हिसाब से पानी डालिए, लेकिन ज़्यादा गीला भी नहीं करना है, बहुत टाइट भी नहीं करना है। तो देखिए इसी तरीके से मैंने अच्छी तरह से इसको मसल मसल कर नीट कर रही हूँ डो को, ताकि बहुत ही स्मूथ एक परफेक्ट डो बन जाएगा। तो थोड़ा सा टाइम लेकर अच्छी तरह से इस डो को नीट करिए। अच्छी तरह से ये डो नीट हो गया। ढक के इसको पाँच मिनट रख देते हैं। पाँच मिनट के बाद देखिए यहाँ पे जो आलू है, आलू को मैंने इसी तरीके के बॉल बना लिया ताकि अच्छी तरह से ये स्टफिंग कर सकते हैं। अब देखिए मैंने किस तरीके से बना रही हूँ। थोड़ा थोड़ा करके मैंने ये चावल का आटा से जो डो है बनाया था वो मैंने लिया और इसी तरीके से हाथों की हेल्प से मैंने इसको फैला रही हूँ। थोड़ा सा पूरी जैसा बना लेते हैं। साइड में थोड़ा सा फटेगा लेकिन कोई दिक्कत नहीं। बीच में मैंने देखी ये जो आलू का बॉल से डाल देते हैं और अच्छी तरह से इसको पूरा मोड़ देंगे। ये जो डो है बहुत ही सॉफ्ट है, बहुत आसानी से बन जाएगा। तो देखिए मैंने पूरा अच्छी तरह से जो आलू का स्टफिंग है उसको डाल के बंद कर दिया। इसको बहुत बढ़िया सा एक गोल शेप मतलब बॉल जैसा बना लेते हो। इसी तरीके से थोड़ा सा घुमा के मैंने एक बॉल बना लिया। यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ा सा बासमती राइस 10 से 15 मिनट मैंने भिगो के रख दिया था चावल को। अभी पानी से चावल को एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ज़्यादा देर तक नहीं, 10 मिनट मैंने भिगा के रखी थी। और ये जो बॉल बना के रखी है ये देखिए इसके ऊपर मैंने जो चावल है चावल को कोट कर लेती हूँ। ज़्यादा नहीं डालना है, इसी तरीक़ा से अगर कोट करेंगे तो बहुत आसानी से चावल कोट हो जाएगा, क्योंकि चावल भी गीला है और ये जो चावल का आटा के डो से बना हुआ ये बॉल से वो भी सॉफ्ट है, बहुत आसानी से ये कोट हो जाएगा। तो ये देखिए इस तरीक़े से मैंने बना रही हूँ। इसी तरीके से पूरा बॉल्स पहले बना लेते उसके बाद इसको स्टीम देंगे। तो देखिए मैंने इस तरीके से बॉल बना लिया। अब यहाँ पे पानी गर्म करने के लिए पहले रख दिया था। ऊपर एक मैंने ऐसी तरीके से छन्नी रख देती हूँ और एक एक बॉल को मैंने स्टीमर के ऊपर रख देती हूँ। लेकिन पानी को अच्छी तरह से उबाल आने के बाद ही इसको रखना है। तो एक एक करके देखिए मैंने इस बॉल्स को रख देती हूँ इस प्लेट के ऊपर, मतलब ये छेद वाला थाली के ऊपर। तो ये थाली के ऊपर देखिए पूरा बॉल्स को मैंने रख दिया। अब इसको ढक के पंद्रह मिनट तक पकाते हो गैस का हीट हाई रख के। पंद्रह मिनट के बाद देखिए तो देख के पता लग रहा है ना, देखिए कितना बढ़िया सा ये फूल गया, मतलब अंदर का जो स्टफिंग ये थोड़ा सा फटने लगा, मतलब अच्छी तरह से ये पक गया। ऊपर से थोड़ा सा अगर पानी डाल के और थोड़ी देर तक तो पकाएंगे तो चावल भी और थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा। तो देखिए मैंने ऊपर थोड़ा सा पानी छिड़क रही हूँ और ढक के दो मिनट तक पकाती हूँ। ऐसा नॉर्मली चावल जल्दी पक जाता है क्योंकि बासमती राइस है और इसको भिगो के रखी थी, लेकिन फिर भी मैंने थोड़ा सा पानी ऊपर छिड़क के और दो मिनट तक पकाती हूँ। तो दो मिनट के बाद देखिए चावल और थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया और अच्छी तरह से बन गया। थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और बारीक कटा हुआ ये हरा धनिया के साथ मैंने इसी तरीक़ा से गार्निशिंग किया और थोड़ा सा सॉस और ये आलू का जो स्टफिंग बना के रखी थी एक साथ में मैंने सर्व किया। तो मैंने दिखाती हूँ कितना मस्त लग रही है, देखिए दिखने में। काट के भी दिखाऊंगी अंदर का स्टफिंग कितना मस्त है और अच्छी तरह से ये पक गया। खाने में रियली बहुत ही टेस्टी लगेगा, बच्चे बड़े सब बहुत पसंद करेंगे। सॉस के साथ खा सकते हैं, ऐसा फिर कोई भी सब्जी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही मस्त लगेगा। चलिए अब काट के भी दिखा दूँ।
तो देखिए कितना आसानी से काट रहे मतलब अच्छी तरह से ये पक गया। ये जो डो है ये भी बढ़िया सा पक गया, चावल भी अच्छी तरह से पक गया, क्योंकि थोड़ा सा पानी डाल के मैंने और भी दो मिनट तक पकाया तो अच्छी तरह से दोनों ही पक गया। खाने में रियली बहुत ही टेस्टी लगते हैं, बच्चे तो बहुत पसंद करेंगे। नॉर्मली हम लोग चावल खाते खाते अगर बोर हो जाए तो इसी तरीक़ा से रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। सो फ्रेंड्स, I hope आपको वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए, और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। सब लोग अच्छे रहे, खुश रहे। Bye bye.